दोस्तों, बिहार सरकार के द्वारा एक नई योजना चलाई जा रही है, बिहार सरकार समाज कल्याण विभाग के द्वारा। इस योजना के तहत जीरो वर्ष से लेकर 18 वर्ष के बीच में जिन बच्चे की आयु होती है उन बच्चों को ये बेनिफिट दी जाती है, जिसके तहत चार हज़ार रुपये की जो लाभ है वो मिलते हैं। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया ऑफलाइन माध्यम से शुरू हो चुका है। तो कैसे आवेदन करना है, कौन बच्चा आवेदन कर सकता है, तमाम जानकारी बताऊंगा। देखिए, ये योजना का जो नाम है sponsorship Yojana है। ये योजना ऐसा नहीं है कि सिर्फ बिहार में ही चलता है, ये उत्तर प्रदेश में भी चलता है और भी कई सारे राज्यों में चलता है, क्योंकि ये राज्य सरकार केंद्र सरकार दोनों मिलाकर इस योजना के तहत बेनिफिट जो है बच्चों को उपलब्ध करवाती है। तो आइए पूरी जानकारी आपको विस्तार पूर्वक बताते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चाहते हैं इस प्रकार की लगातार अपडेट आपको मिले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे भी इस प्रकार की अपडेट आपको मिल पाएगी। और हमारे साथ Whatsapp Channel, टेलीग्राम से जुड़िए, ताकि हर एक अपडेट आपको मिलता रहेगा वहाँ पर भी। योजना से जुड़ी विस्तृत जानकारी के लिए आप गूगल में लिखेंगे Online update STM, या वेबसाइट आपके सामने मिलेगा online update S T M dot in का। इसे ओपन करेंगे और यहाँ पर देखेंगे Bihar sponsorship scheme 2024 का लिंक आपको मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक करना है। तमाम जानकारी आपको यहाँ पर भी बताई गई है, जिसको आप अच्छे से समझ सकते हैं। इसमें क्या लाभ मिलते हैं, किसको लाभ मिलते हैं, आयु क्या होनी चाहिए, आपकी आय कितनी होनी चाहिए, वो सभी जानकारी मिलेगी। और यहाँ पर नोटिफिकेशन भी मिलेगा, जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट के बारे में भी जानकारी दिए गए हैं, आवेदन कैसे करना उसको भी बताया गया है। सबसे पहले यहाँ पर नोटिस को मैं डाउनलोड करता हूँ, तो देखेंगे हमारे सामने नोटिफिकेशन है जो यूपी गवर्नमेंट के द्वारा जारी किए गए हैं। बिहार गवर्नमेंट के द्वारा भी ये नोटिफिकेशन आप देखे होंगे जारी किया गया है, जो कि समाज कल्याण विभाग के द्वारा जारी किया गया है sponsorship Yojana को लेकर। और इसका फॉर्म भी आया हुआ है, बिहार सरकार ने ये जारी किया है। इस फॉर्म को ही आपको भरने होते हैं। तो देखिए, जो एलिजिबिलिटी यहाँ पर रखी गई है यह सभी स्टेट के लिए सामान्य है। आपको एक बार अपने स्टेट में पता करना है कि आपके स्टेट में ये योजना चलती है या नहीं चलती है। योजना का नाम मैंने आपको बताया कि sponsorship Yojana है। इस योजना के तहत अधिकतम जो आयु होती है बच्चों की वो 18 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। 18 वर्ष के बच्चे जो है इस योजना के लिए पात्र होते हैं। इसके तहत चार हज़ार रुपये की जो आर्थिक सहायता राशि है वो बच्चों को दी जाती है। इसके लिए कुछ पात्रता रखी जाती है, क्योंकि सभी को इसका लाभ नहीं मिलता है। जैसा सबसे पहला कंडीशन होता है कि ऐसे बच्चे जिनकी पिता की मृत्यु हो गई है और माँ जो है तलाकशुदा है या परिवार परित्यक्त हो, वैसे लोगों को लाभ मिलता है। मतलब तीन कंडीशन फर्स्ट में ही इन्होंने दिया है। यदि पिता की मृत्यु हो चुकी है फिर भी बेनिफिट ले सकते हैं, माँ तलाकशुदा है फिर भी बेनिफिट ले सकते हैं, परिवार से परित्यक्त हो फिर भी आप लाभ ले सकते हैं। दूसरा कंडीशन इन्होंने बताया है, ऐसे बच्चे उनके माता पिता या उनमें से कोई एक गंभीर जानलेवा रोग से ग्रसित हो तो भी बेनिफिट मिलेगा। मतलब ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनकी माता पिता ऐसे रोग से ग्रसित होते हैं जो जो एक तरह से समझिए बचना इम्पॉसिबल ही होता है। तो जब तक वो रहते हैं वो है और कुछ दिन बाद वो नहीं बच पाते हैं, तो वैसे बच्चे को भी इसका बेनिफिट मिल सकता है। साथ में आपको मैं बता दूं, ऐसे बच्चे जो बेघर है, निराश्रित है या विस्थापित परिवार के साथ रह रहे हैं, तो ऐसे बच्चों को भी बेनिफिट मिलेगा, या ऐसे बच्चे जो कानून से संघर्षरत है उनको भी इसका जो बेनिफिट है वो दिए जाएंगे। साथ में बताया है कि ऐसे बच्चे जिन जिन्हें बाल तस्करी या बाल विवाह या बाल आश्रम, बाल भिक्षावृत्ति से मुक्त कराया गया हो, उन बच्चों को भी बेनिफिट मिलेगा। ऐसे बच्चों जो किसी प्राकृतिक आपदा के शिकार हो, ऐसे बच्चे जो दिव्यांग हो, लापता हो या घर से भागे हुए हैं, उन बच्चों को भी इसका बेनिफिट मिलता है। ऐसे बच्चे जिनकी माता पिता या उनमें से एक कामगार में निरुद्ध है, ऐसे बच्चों को भी बेनिफिट मिलेगा। या ऐसे बच्चे जो एचआईवी और जो एड्स ये बीमारी है इससे अगर प्रभावित है, उन बच्चों को भी इसका बेनिफिट मिलता है। ऐसे बच्चे जिनकी माता पिता के जो आर्थिक कॉमा शारीरिक या मानसिक रूप से देखभाल हेतु असमर्थ हो, तो उनको भी इसका बेनिफिट जो है दिए जाते हैं। या ऐसे बच्चे जिनकी सहायता एवं पुनर्वास की आवश्यकता हो, तो उन बच्चों को भी बेनिफिट मिलता है। या ऐसे बच्चे जो फुटपाथ पर जीवन यापन करने वाले प्रताड़ित, उत्प्रेरित या शोषित हो, तो उनको भी बेनिफिट मिलता है। तो देखिए, मैंने इतने सारे कंडीशन बताया, इनमें से किसी भी कंडीशन को कोई बच्चा अगर फुलफिल करता है तो उनको इसका बेनिफिट मिल पाएगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो आपके समाज में होते हैं, बहुत सारे आप आसपास में देखते हैं, तो उन बच्चों को आप चाहे तो इसका बेनिफिट आप दिलवा सकते हैं, क्योंकि सभी लोग योग्य तो नहीं होंगे, लेकिन जो योग्य है उनको आप चाहे तो लाभ दिलवा सकते हैं। तो लाभ कैसे दिलवाना है इसके बारे में जानकारी मैं अभी आपको बताता हूँ। देखिए, अब अप्लाई करने के लिए दो कंडीशन है। जैसे अगर कोई ग्रामीण क्षेत्र से उनके अभिभावक अभी अगर जीवित है तो उनकी अभिभावक के ग्रामीण क्षेत्र वाले बच्चों की जो इनकम होगी बहत्तर हज़ार रुपये वार्षिक, इससे अधिक नहीं होनी चाहिए। शहरी क्षेत्र का कोई बच्चा है तो छियानवे हज़ार से अधिक वार्षिक आय नहीं होनी चाहिए। साथ में माता पिता दोनों अथवा वैध संरक्षण की मृत्यु होने की स्थिति में उनका जो आयु है वो लागू नहीं होगा। मतलब क्या है कि बच्चे की माता पिता की मृत्यु हो चुकी है तो कोई भी इनकम सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत नहीं होगी। इसमें कुछ कागजात भी लगते हैं, जैसे आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, जो अगर आय प्रमाण पत्र माता पिता नहीं है तो नहीं देना होगा। इसके अलावा वायु प्रमाण पत्र के लिए कोई भी एक डॉक्यूमेंट जो है आपको दिखाना होंगे। अभिभावक की मृत्यु हो चुकी है तो अभिभावक का जो मृत्यु प्रमाण पत्र है वो देना होगा। एवं शिक्षण संस्थान में अगर बच्चे की कहीं नामांकन हुई, कहीं पढ़ाई लिखाई के लिए, तो उनका जो पंजीकरण है, एडमिशन रसीद है, वो भी आप दे सकते हैं। इसके लिए फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा और कहाँ जमा करना होगा, तो बताया गया है कि आवेदन पत्र जो है जिला बाल संरक्षण इकाई, जिला प्रोबेशन जो अधिकारी कार्यालय है वहाँ आपको जमा करना है और वहीं से आपको ये जो फॉर्म है आपको मिल जाते हैं, क्योंकि हर स्टेट में ये होते हैं।
बाकी बिहार के लिए ये फॉर्म है, बिहार सरकार सामाजिक कल्याण विभाग राज्य बाल संरक्षण समिति के द्वारा जारी किया गया है sponsorship Yojana को लेकर, जिसमें आपको बताया गया है कि आपको बताना है कि किस प्रकार की आप श्रेणी में आते हैं। पांच प्रकार के इन्होंने श्रेणी दिया है, जिस भी प्रकार के श्रेणी में बच्चे आते हैं उसके सामने इस प्रकार टिक करेगा, अपना नाम, पिता का नाम, माता का नाम, लिंग, उम्र, फोटो चिपकानी होगी और इस फॉर्म के साथ जो डॉक्यूमेंट मैंने बताया इसको ले जाकर आपको राज्य बाल संरक्षण समिति के जो कार्यालय है वहाँ जमा करने होंगे और वहीं से आपको ये फॉर्म भी आपको उपलब्ध करवा दिए जाएंगे। तो इस प्रकार आप इस योजना के लिए चाहे तो आप बेनिफिट ले सकते हैं, जिसके बारे में मैंने आपको ओवरऑल पूरी जानकारी बताया, क्योंकि काफ़ी सारे लोग इस योजना को लेकर पूछ रहे थे कि सर ये योजना क्या है, इसके बारे में जानकारी दीजिए। आशा और उम्मीद करता हूँ आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो video को लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और कहीं भी कोई परेशानी है, डाउट है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।